नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो भैया एक वीडियो की बड़ी डिमांड आ रही है मेरे पास। मीर सफदर एक्स वाई जेड नाम का चैनल है, पाकिस्तानी चैनल है और इसका एक वीडियो है, थोड़ा पुराना वीडियो है, Pakistani Hindus want to go to India, Narendra Modi take us from here. तो उन्होंने पाकिस्तानी हिंदुओं की कुछ लगता है कि स्थिति बताई है, तो आइए चलते देखते हैं कैसी स्थिति है।
Welcome करते हैं आपको नई वीडियो के साथ। तो हाजिर हो गया मीर भाई आपके साथ। तो यहाँ पर एक फैमिली है, उनसे आपको मिलवाते हैं। तो उनके आप जैसा कि इंट्रो में आपने देख चुके होंगे, तो वो मोदी साहब से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हमें यहाँ से ले जाओ। क्या उनकी कंडीशन है, क्या हालात है, बाकी उनसे जानते हैं, आगे चलकर आप खुद देखें। तो यहाँ पर ये देखें, इसी कंडीशन में यहाँ पर एक फैमिली बैठी हुई है और यहाँ पर ये साइड में चूल्हा है। तो ये देखें चारपाई भी मेरे ख्याल से टूटी फूटी हुई है, छोटे बच्चे हैं और भाई बैठा हुआ है अपनी वाइफ के साथ। और यहाँ पर घर वगैरह मेरे ख्याल से कमरा था, रूम टूटा हुआ है, वो भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर देखें ये खाली छत भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर ये देखें बच्चे बैठे हुए हैं। क्या नाम है भाई आपका?
राजा।
राजा, क्या काम करते हो?
खेती बाड़ी का काम करता हूँ।
ये भाई भी खेती बाड़ी का काम करता है। कितने बच्चे भाई आपके?
तीन बच्चे हैं जी।
तीन बच्चे हैं। तो भाई गुजारा कैसा चल रहा है आजकल आपका?
गुजारा कुछ भी नहीं चल रहा मेरे भाई, खेती बाड़ी करते हैं, गंदम पोखा वो भी हिसाब नहीं दिया और मैं वहाँ से भगा दिया, मेरे को बोला कुछ भी हिसाब हिसाब नहीं है।
किसने भगा दिया?
मुस्लिम था भाई।
उसने भगा दिया।
हाँ, उसने भगा दिया। मैं बोला यहाँ रहना पाकिस्तान में बेफजूल है, ज़रूरत है, मैं इंडिया में जाना चाहता हूँ अपने।
तो आप इंडिया में जाना चाहते हो, आप किससे रिक्वेस्ट करेंगे, बात करेंगे किसको, किसको बोलेंगे आप?
आ, हाँ मोदी साहब को बोल रहे हैं हमारे को ले जाएंगे, बड़ी मेहरबानी,
हमारे को ले जाएंगे तो चले जाएंगे।
तो आप दिल से कह रहे हो
हाँ, हम दिल से कह रहे हैं, ले जाएंगे तो हम यहाँ पे चले जाएंगे।
बड़ी
चले जाएंगे हम, आप
हाँ,
मेहरबानी होगी।
इंडिया चले जाओगे।
चले जाएंगे। हाँ,
तो क्यों, क्या वजह है जो इंडिया जाना चाहते हो आप?
हम वहाँ पे पकौड़े वकौड़े बेच के गुजारा कर सकते हैं, यहाँ तो पकौड़े भी नहीं कोई ले रहा है भाई, कोई पकौड़े भी नहीं, कुछ भी नहीं लेते हैं, इस वजह से हम वहाँ पे जाना चाहते हैं।
पकौड़े भी कोई नहीं ले रहा आपके हाथ का, यानी कुछ लेते ही नहीं है, तो इस वजह से। और बच्चों का फ्यूचर क्या है, स्कूल वगैरह है बच्चों के लिए?
कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है मेरे भाई, छोटे छोटे तीन बच्चे हैं।
आप समझ रहे हैं ये कितनी बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है। और जो पाकिस्तानी ये कहता है ना, जो पाकिस्तानी कि हमारे यहाँ माइनॉरिटीज के साथ कुछ नहीं होता, सुनो ये दूसरा बंदा है ना, ये इसके पहले वो गिलास वाला था, कौन सा राम ब्लॉग था वो।
यहाँ पर पहले भी एक गिलास पड़ा हुआ है हमारा, ये जी हमारे जो है हिंदू वाले गिलास यहाँ पर टांग देते हैं।
हाँ, यहाँ पे ठीक है।
ये जी तो हमारे जो हिंदुओं के गिलास होते हैं वो इस तरीके से हम अलग रख देते हैं अपना, यानी कि पानी वगैरह पीते हैं, धो धो कर रख देते हैं। क्योंकि देख लो भाई इतना यानी कि बुरा बिहेवियर हमारे साथ करते हैं ना, तो मजबूरी है, रह रहे हैं, मजबूरी है, क्या कर सकते हैं। और जी हम क्यों हमें अपनी शनाख्त करा करानी पड़ती है, ठीक है ना, कि हम हिंदू हैं। लेकिन अगर हम ऐसा ना बताएं कि हम हिंदू नहीं है, बाद में खाना खाने के बाद उन्हें पता लग जाए ना <laughs> कि ये हिंदू था और इन्होंने मुसलमान वाले बर्तन में खाना खा लिया, फिर जो हमारी ठुकाई होती है वो बहुत गंदी होती है, बहुत बहुत बुरी होती है भाई। इसलिए डरते हैं भाई, क्योंकि हमारे साथ तो एक दो बार ऐसा वाक़या हो चुका है। फिर वो बर्तनों का जो डबल पैसे लेते हैं हाथ लगाने के, कि आपने हमारे बर्तन को हाथ लगा लिया, अब इनके डबल पैसे दो आप हमें, तो बहुत यानी कि ऐसा हो जाता है।
अब सोचो बेचारे कुछ नहीं कर सकते, मजदूरी करो तो वहां से भगा दिया जाता है, कुछ अपना धंधा पानी करो, पकौड़े वकौड़े तलो तो इनके हाथ का कोई लेता नहीं क्योंकि हिंदू हिंदू हैं।
आप सोचो इस बात को कि रोज आपके साथ ऐसा हो तो क्या हो। तो जो लोग वो कहते हैं ना कि नहीं जबरन कन्वर्ट नहीं करा सकते और ये नहीं होता वो नहीं होता, ये परिस्थितियां बनाई जाती हैं जब आपसे कोई बात नहीं करेगा, जब आपको सब धुतकार के भगाएंगे, जब आपके हाथ का छुआ कोई कुछ खाएगा नहीं पिएगा नहीं, सब आपका सोशल बाइकआउट कर दिया जाएगा। कब तक आप अपने दिमाग को समझाओगे कि नहीं, और फिर धीरे धीरे प्रेशर डाला जाता है उस पर कि अरे कन्वर्ट हो जा, सब मिलने लगे, कन्वर्ट हो जा, सब मिलने लगे, कन्वर्ट हो जाएगा। क्या करेगा बंदा, भूखों मर रहा है ना ये। अगर ये कुछ दिन मान लीजिए निकल नहीं पाया वहां से, इंडिया नहीं आ पाया, आप देखना ये खबर आ जाएगी, आज नहीं तो साल भर बाद से ये कन्वर्ट हो गया। मजबूरी है, जान थोड़ी ना देगा बेचारा, क्या करेगा, यही होता है।
तीन बच्चे हैं छोटे छोटे, स्कूल भी यानी कि एडमिशन नहीं हो सकती।
दाखला भी नहीं कर सकते, स्कूल स्कूल में पढ़ा भी नहीं सकते, कुछ भी नहीं हो सकता है।
क्या बोलते हैं वैसे आगे?
वो बोलते हैं सिर्फ पैसा है, पैसे दो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाओ।
पैसा प्राइवेट स्कूल में पढ़ाओ तो उसके लिए तो पाँच हज़ार होने चाहिए एक एक बच्चे के लिए।
हाँ, एक एक बच्चे के लिए अब दो सौ रुपये दिहाड़ी है और खा सकेगा तो जहाँ वो प्रॉपर्टी दे सकेगा,
हम गरीब लोग कहाँ से ले जाएं? हाँ, ललका भी नहीं है, पानी भी नहीं है, कहाँ से पानी पिए, बाथरूम भी नहीं है, कहाँ टट्टी करें, कहाँ से जाएं, कुछ भी नहीं है। ये खाली प्लाट है, बच्चे यहाँ पे करते हैं पिसाव वगैरह,
तो आप वॉशरूम के लिए कहाँ जाते हो? बड़े जंगल में, खेती बाड़ खेती में जाते हो जंगल में, तो वहाँ पर कहते नहीं जो जिनकी खेती होती है वो नहीं डांटते?
बाहर जाते हैं खेती में, जंगल में जाते हैं। हाँ
वो पीछे हो जाते हैं।
डांटते हैं, बोर्ड डांटते हैं, क्या करें, छुप के।
छुप के जाते हो। सही सही।
हाँ छुप के जाते हैं।
तो छोटे बच्चे भी हैं, ये तो घर में कर लेते, बड़े मजबूरी है यहाँ पर कहाँ पर जाएं।
ये घर हाँ
सही सही। तो वॉशरूम भी नहीं है घर में, ये प्लाट पड़ा है आप देखें, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कमरा था वो भी टूट गया,
बनाने का भी नहीं है, छित क्या भी नहीं है, तो हम बना सके, कुछ भी सामान नहीं है।
कुछ भी सामान नहीं है।
हमारा अपने पेट का गुजारा नहीं हो सकता, बनाएंगे कहाँ से? यही है, देख लो भाई। इसलिए तो बोल रहे हैं मोदी साहब हमारे को यहाँ से ले जाओ, बस ये बड़ी मेहरबानी होगी।
हाँ यहाँ हमारी मेहरबानी, हमारे को ले जाओ यहाँ से, इंडिया
इंडिया ले जाए आपको,
इंडिया इंडिया जाना चाहते हैं हम लोग,
ले जाओ।
इंडिया जाना चाहते हैं ये फैमिली, इंडिया जाना चाहते हैं।
इंडिया जाना चाहते
मोदी साहब से रिक्वेस्ट कर रहे हैं हाथ बांध कर कि हमें यहाँ से ले जाओ। तो यहाँ पर ये सिस्टर, ये सिस्टर आप देख रहे हो ना, ये इनका घर और उस सिस्टर का घर साथ में, ये एक कमरा मेरे ख्याल से इस सिस्टर का बना हुआ है, तो इनसे मालूम करते हैं। तो ये आपको रहने नहीं देती अपने कमरे में?
नहीं रहने दे, ये रहेंगे तो हम रहेंगे।
नहीं, अपने कमरे में रहने नहीं देती।
हाँ, ये रहेंगे तो हम रहेंगे, या ये रहेंगे यहाँ पर होगे,
ये एक कमरा तो है। हाँ
हाँ हम
एक ही कमरा है। तो आपको दुख नहीं लगता कि आपकी भाभी है ना, ये बहन है आपकी, भाई ये बहन का घर है, बहन इसकी बहन है, इसकी बहन है।
बहन है, बहन है, हाँ इसकी बहन है।
अच्छा, बहन आपको नहीं रहने देती, क्या बोलती है?
नहीं रहे।
अपनी जगह लो, अपने कमा के लो ये।
अपनी जगह लो, अपना कमाओ।
हाँ।
सही। तो आप सिस्टर यही कहती हो, अपनी बहन को भी रहने नहीं देती साथ में, मजबूरी है, एक कमरा बना हुआ है।
हाँ ये नहीं देती, मजबूरी है, एक कमरे में हम रहे जा इसको रहने दे।
सही है। कम एक कमरा यानी कि ये रहे या वो रहे। तो आप भी जाना चाहती हो क्या इंडिया?
हाँ, हम भी चले जाएंगे, बुला लेंगे तो चले जाएंगे।
बुला ले, कौन बुला लेगा?
मोदी बुला लेंगे।
मोदी बुला ले।
हाँ।
जाना चाहते पाकिस्तान छोड़कर इंडिया जाना चाहते, तो यह इनकी मजबूरी है क्योंकि इनके हाथ का कोई लेता नहीं है, खाता पीता नहीं है, मुस्लिम ज़्यादा हैं तादाद में पाकिस्तान में, तो इसलिए ये जाना चाहते हैं क्योंकि इनके हाथ का कोई पानी पीने के लिए भी तैयार नहीं है। समोसे पकौड़े भाई दूर की बात है, वो कहाँ से खाएंगे, इसलिए ये मिलकर सब रिक्वेस्ट करें कि हमें इंडिया भेज दो।
ऐसा खाना
ये कोई इंडियन नहीं बोल रहा है, ये एक पाकिस्तानी यूट्यूबर बोल रहा है और नाम से लग रहा है कि सफदर नाम है तो ये मुसलमान बंदा होगा, एक मुसलमान बंदा बोल रहा है। सामने आपके आंखों के आगे, कैमरे के आगे सारी चीजें बोली जा रही। और इसके बाद भी अगर आप कहते हैं कि पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ कुछ नहीं होता, इसीलिए तो आप लोगों को बरकत नहीं मिल रही, इसीलिए आप लोग भिखारी हैं, क्योंकि आप लोग जुल्म कर रहे हैं और फिर उस जुल्म को छुपाने के लिए झूठ बोलते हैं, उसको डिफेंड करते हैं, उस झूठ को, उस जुल्म को डिफेंड डिफेंड करते हैं और सच्चाई सबके सामने है। जो भी इस चैनल का मालिक है मुसलमान भाई, आपको सल्यूट है कि आपने कम से कम सच्चाई दिखाई है, पाकिस्तान की सच्चाई दिखाई है कि क्या होता है। और मैं अपने सारे जो हमारे व्यूअर्स हैं भाई, आप इनको United Nation human human rights वालों को, एमनेस्टी इंटरनेशनल वालों को, इन सब के पास इनकी क्लिप्स भेजें कि देखें ये क्या हो रहा है। और पाकिस्तान दूसरे तरफ कहता है कि हम तो जी ऐसा कर रहे हैं, हम तो जी वैसा कर रहे हैं, हमारे ऊपर सवाल उठाता है कि आपके यहाँ माइनॉरिटीज पे क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है ये बताइए। हम अगर दावा करते हैं कि हम अपने माइनॉरिटीज को एम्पावर कर रहे हैं तो हमारे पास इसके सबूत हैं, आपके पास क्या सबूत है? और ये पोल खोल दी भाई ने ये वीडियो बनाकर। इनके हाथ का छुआ पानी तक नहीं पीते लोग वहां पे, इस हर दर्जे तक छुआछूत है, डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि हिंदू हैं इसलिए।
ऐसा खाना खाना पड़ रहा है, ये मिर्ची से रोटी खाता है, पेट बहुत दर्द करता है मेरे भाई।
बच्चे भी यही खाते हैं,
बच्चे भी यही खाते हैं।
बच्चे भी यही छोटे छोटे खाते हैं, बच्चे ये मिर्ची बहुत तेज़ लगती है और बच्चे भी मेरे छोटे छोटे यही खाते हैं।
यही खाते हैं, मजबूरी है भाई।
मजबूरी है भाई, आधी खाते हैं आधा ऐसे ही सो जाता है, गुजारा वैसे ही चल रहा है, बहुत मुश्किल से चल रहा है, बहुत मुश्किल से गुजारा चल रहा है हमारे।
सही, बहुत मुश्किल से चल रहा है गुजारा।
यही है, वहाँ पे पकौड़े समोसे बिरयानी विरयानी कुछ बेच सकेंगे रोड वोड पे ठिया विया लगा के, वहाँ पे गुजारा कर सकेंगे।
हाँ, वहाँ तो खा रहे हैं क्योंकि आपके हिंदू रहते हैं वहाँ पर, हिंदू रहते हैं वो तो खाएंगे।
हाँ वहाँ क्योंकि अपने हिंदू हैं,
और वहाँ तो मेरे ख्याल मेरे ख्याल में मुस्लिम भी वहाँ के जो है इंडिया के, वो नफरत नहीं करते।
हाँ
वो मिल बांट कर एक दूसरे के साथ खाते हैं। मैंने काफ़ी वीडियोस में भी देखा है और काफ़ी मैंने सुना भी है।
यहाँ तो कोई हमारे हाथ का खाता भी नहीं है, हम खाता दूर हमारे को बोलते हैं बहुत दूर से खड़ा होके बात करो।
अच्छा, बहुत दूर खड़े होकर बात करो, नजदीक भी नहीं आने देते।
हाँ, नजदीक भी आने नहीं देते। हाँ, गिलास भी धुला के पानी पिलाते हैं, कप में पानी पिलाते हैं और गिलास अलग रखा हुआ है, वो हम लोग खुद धो के पानी देते हैं।
गिलास भी अलग रखा हुआ है। हाँ, ये तो हमने देखा है। सही सही सही। हाँ, खुद गिलास जो होता है आपका, आप खुद धोते हो अपने हाथों से, वो भी मिट्टी हुआ पड़ता है वो।
जी, जी। जी, अपने जी जी, मिट्टी का होता है, जूठा होता है, वो हम खुद हम खुद धो के हम खुद पीते हैं पानी,
होता है,
खुद पीते हैं पानी। बहुत ही बुरी हालत है यहाँ पर, ये देखें आप।
नरेंद्र मोदी साहब को मैं ये बोलना चाहता हूँ, मेरी फैमिली यहाँ से ले जाए बस।
नरेंद्र मोदी साहब को कहना चाहते हो। तो ये भाई रिक्वेस्ट कर रहा है नरेंद्र मोदी साहब को कि मुझे यहाँ से ले जाए और मेरी फैमिली को भी ले जाए, ले जाए।
मेरी फैमिली को भी ले जाए, राजी हैं, बड़ी मेहरबानी हो।
आप एग्री हो, राजी हो? तो यहाँ पर जी एक और फैमिली है, ये देखें, यहाँ पीछे से इनका एक रूम बना हुआ है, मेरे ख्याल से वो भी टूटा हुआ है, गिरने वाला है। ऊपर से लकड़ियाँ पीछे से पड़ी हैं, घर के सामान से वो सारा सिस्टम जो है ना पीछे से पड़ा हुआ है।
ये लकड़ियाँ पड़ी हैं,
ये देखें, ये बच्चे हैं भाई के और वाइफ है। क्या नाम है भाई आपका?
गौर क्या नाम है?
गौर क्या नाम है। और सिस्टर आपका?
गंगा।
रंग गंगा, गंगा नाम है।
गंगा,
ये दोनों बच्चे दो,
गंगा नाम है। बच्चे कितने?
दो
दो बच्चे, सही है, दो बच्चे, सही सही सही, दो बच्चे ऑपरेशन से हुए।
दोनों ऑपरेशन से हुए हैं भाई। हाँ, बड़ी ऑपरेशन।
तो ये घर आपका कब गिर गया था?
घर बड़ी बरसात आई सी
ये बारिश में।
उसमें तो कोई आया नहीं गवर्नमेंट की तरफ से?
दो साल हो गया, कुछ भी नहीं आया, कोई भी नहीं आया। भूखे मर रहे हैं यहाँ पे, ना बाथरूम है ना घर है, धूप में बैठे हैं। देख लो ये लकड़े पड़े हैं, बनाएंगे कल बैठेंगे छाँव में, आज धूप में बैठे हैं।
कुछ भी नहीं है।
हालात बहुत खराब है, ऑपरेशन पे बच्चे होते हैं, महंगाई है, घर में राशन नहीं है, आटा नहीं, कहाँ से खाएं, कपड़े नहीं है बच्चे पहनाने के, स्कूल में भर्ती कैसे करें बच्चे का,
एक और फैम ऑपरेशन पे वहाँ पे पैसा लगता है प्राइवेट स्कूलों में।
और क्या सब कुछ लगता है, पैसे पे होता है, कुछ भी नहीं, कहाँ से करें, गरीब लोग हैं, कहाँ पे जाएं, सारे बोर्ड में घर पे गिर गए।
सही। तो ये थी हिंदू कम्युनिटी के लोग जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ। और इनका पीछे से घर में आपको दिखाऊँ तो वो सामने से रहा, वो टूटा हुआ है, वो सारा छत भी नहीं है घर की, सामान वगैरह ये सारा पीछे पड़ा हुआ है। और ये थी ये घर की फैमिली। सिस्टर क्या नाम है आपका?
चंद्रमा।
चंद्रमा। ये कमरा आपने खुद बनवाया अपनी मेहनत करके, और किसी ने बनवा कर नहीं दिया?
हाँ, हमने बनवा, हाँ, अपनी मेहनत करके नहीं बनवा के दिया।
तो एक कमरा बना हुआ है, उसके ऊपर छत जो देखे ना आप, छत वुड की लगी हुई है, कुछ नहीं है, वुड की लकड़ी की छत है। पानी आता है ऊपर से?
हाँ, आता है।
तो खेती भाई कितना, एक ही बच्चा है, बेटी है?
नहीं, बेटा दो बेटा एक बच्ची है, तीन बच्चे।
बेटा है, दो बेटा है, तीन बच्चे आपके भी दिखते नहीं, एक महीने का एक होगा शायद।
नहीं।
तो ये सिस्टर, ये देखें चंद्रमा नाम है और ये इसका घर था, छोटा बच्चा है, देखिए कितना प्यारा है माशाल्लाह। ये सिस्टर का बच्चा है। तो हस्बैंड खेती बाड़ी के लिए बाहर गया हुआ है, ये सिस्टर है, इसका घर था, आप देखिए खुद बनवाया अपनी मेहनत करके। तो यहाँ इस फैमिली से हम इजाज़त लेते हैं और जी अल्लाह आपको खुश रखे सबको, आपसे भी इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना बहुत बहुत ख्याल रखना।
तो ये जी है असली सिचुएशन, असली तस्वीर पाकिस्तान में हिंदुओं की।
अब देखिए, पाकिस्तान से हजारों की संख्या में हिंदू जो हैं वो छोड़ के आ गए हैं भारत, काफी लंबे टाइम से रह रहे हैं, सालों से आ रहे हैं। सीएए क्यों जरूरी है? इसलिए जरूरी है। आप देख रहे हैं किस तरह से इनको सताया जा रहा है, किस तरह से इनको सोशल बाइकॉट किया जाता है, इनको बताया जाता है कि तुम घटिया हो, तुम हमसे दोयम दर्जे को, तुम दूर रह के बात करो, तुम, तुम्हारा चीजें सारी अलग हैं, तुम हटो। डिस्क्रिमिनेट किया जाता है हर दिन, हर पल, हर सेकंड।
एक यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में मैं पढ़ने जाती थी तो वहाँ पे एक लाइब्रेरियन साहब थे, उन्होंने कहा कि आप इस कूलर से पानी नहीं पी सकती हैं क्योंकि आप नॉन मुस्लिम हैं और आपको यहाँ से यहाँ पानी नहीं पीना चाहिए। तो वो, वो जो, वो जो तकलीफ़ है और वो जो, जो उन्होंने ये बात कही थी तो उस वक्त आ, मेरा जो सेल्फ इस्टीम, मेरी डिग्निटी, मेरा स्टूडेंट लाइफ में अचीवमेंट्स और वो जो मेहनत और जो मैं अपने आप को समझती थी कि मैं दुनिया सर कर लूँगी, मैं आ, मतलब उड़ती फिरूँगी बादलों में, तो वो जो मेरे साथ जो हुआ था कि आप इस गिलास में ही पानी नहीं पी सकती हैं क्योंकि आपको इसमें नहीं पीना चाहिए, you are from from which community कि आपको इनको हाथ नहीं लगाना चाहिए। तो वो जो एक एलिगेशन या एक स्टिग्मा था मेरे साथ चिपका हुआ कि you are from this class या दिस सिस्टम, आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है ये, तो वो मुझे बड़ा तकलीफ़ हुआ और मैंने अपना इस सोचने का अंदाज़ और अपना जो मेहनत करने का अंदाज़ है उसको चेंज किया।
ना नौकरी है, ना काम है, ना कुछ है। देखिए कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं। तो इसलिए सीएए जरूरी है। अभी हाल ही में आई थिंक आज ही कल में आ, कुछ लोगों को सिटीजनशिप मिली है यहाँ पर जो पाकिस्तान से आए हैं, उनकी आंखें भर आई। देखिए,
लास्ट क्या कहते हैं बारह तेरह साल से, और हम दिल्ली मजनू के टीले रह रहे हैं जी। सर ड्रीम कम ट्रू वाली फीलिंग है, मतलब दिल बहुत खुश है कि नया जन्म हो गया, लाइक नया बॉर्न हो गया, मतलब कि बहुत खुशी है इस चीज़ की कि नागरिकता मिली है हमें सर।
लेकिन इस हकीकत को पाकिस्तान में कोई नहीं मानता। जब हम कहते हैं कि भारत में माइनॉरिटी हो या मेजोरिटी हो, सबको राइट्स बराबर हैं, सबके राइट्स, इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। आप कहीं सड़क पर निकल जाएं, कहीं निकल जाएं, कोई ऐसा नहीं कह सकता कि जी आपका ग्लास अलग होगा, हिंदू का ग्लास अलग होगा, मुसलमान का ग्लास अलग होगा। सवाल ही पैदा नहीं होता। क्या आपके बर्तन अलग हैं, हमारे बर्तन अलग हैं, आप हमसे बात मत करो, दूर से रह के बात करो, आप छुओ मत, हम आपका छुआ खाएंगे नहीं, कोई नहीं पूछता इधर।
एक बच्ची आई है, उसको भी सिटीजनशिप मिली है। वो क्या कह रही है आप समझिए उसकी पीड़ा को। वो बच्ची है, आप उसकी पीड़ा को समझेंगे, वो पाकिस्तानी बच्ची, अब तो खैर इंडियन हो गई वो। सुनिए,
हमें आज नागरिकता मिली है तो बहुत अच्छा लग रहा है। पाकिस्तान में हमें बहुत दिक्कतें थी, मतलब हम लड़कियां वहाँ पढ़ नहीं पाती थी और घर से बाहर निकल पाती नहीं निकल पाती थी। मतलब निकलना था तो भी हम बुर्का पहन के निकलती थी वहाँ मुसलमानों का वो करके।
तो जब तक आप इस सच्चाई को स्वीकार नहीं करेंगे ना पाकिस्तानियों, जब तक आप ये जुल्म करते रहेंगे, ना आपका भला होना है ना आपके देश का भला होना है, क्योंकि ये जुल्म है, डिस्क्रिमिनेशन है। और इसके बदले आप हम पर उंगली उठाते हैं जहां पर सबके राइट्स बराबर हैं, जहां पर सबको एक नजर से देखा जाता है, जहां पर कोई पॉलिसीज सिर्फ एक किसी वर्ग विशेष के लिए नहीं बनाई जाती, लेकिन आप उसमें भी जबरन हमारे ऊपर उंगली उठाते हैं। और पाकिस्तान के सो कॉल्ड पत्रकार और ये और वो सब लगे रहेंगे बिना फैक्ट के, ये हो रहा है वो हो रहा है। अरे अपने यहाँ जो हो रहा है वो तो दिखाओ कम से कम। इस भाई को सल्यूट है कि मुसलमान होने के बावजूद भी इसने इस हिंदू फैमिली की बातें दिखाई, बताया कि रियलिटी क्या है और कितने बेचारे तंग हैं वो वहां के मुसलमानों से। ये है रियलिटी, लेकिन पाकिस्तानी ये मानेंगे नहीं। मत मानो भाई, दुनिया तो देख रही है ना, दुनिया इन वीडियोस को देखेगी, दुनिया समझेगी कि क्या हो रहा है। और जिसको आप मानते हो वो भी आपको दिए जा रहा है कि लो जुल्म करो और तो खाओ, फिर घास खाओ। सीएए इसीलिए जरूरी है। धीरे धीरे अब देखना आप आ जाएंगे, जो भी जो भी परसिक्यूटेड माइनॉरिटी होगा उधर वो आ जाएगा इधर। भाई उनको भी एक अच्छी लाइफ चाहिए, उनके बच्चे पढ़े लिखें, एक सम्मान की जिंदगी गुजारें, या मेजोरिटी की गालियां खाएं, मेजोरिटी को डर के मारे बैठे रहे बेचारे, कुछ बोल नहीं पाए। ये है। comment करके आप बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए भाई, ये बहुत जरूरी है शेयर करना। ये रियलिटी दिखाना, पाकिस्तान का चेहरा बेनकाब करना है, तभी बेनकाब होगा जब आप लोग इसको शेयर करके अलग अलग जगहों पर पहुंचाएंगे, अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करेंगे, तभी हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।